हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं नकली बीडी बनाने के कार खाने का परदा फाश DST टीम ने गांधी नगर में की कारवाई लाखो रुपए का कच्चा माल किया बरामत विभन ब्रांडे बीडी के मिले स्टीकर नकली चॉकलेट भी की गई बरामत मौके पर मिले एक व्यक्ति को लिया हिरासत में DST टीम की ओर से गांधी नगर में सेंचुरी मार्बल के पास एक रहवासी घर में चल रहे नकली बीडी बनाने के कार खाने का परदा फाश किया लाखो रुपए का कच्चा माल विभन ब्रांडे कंपनी की बीडी के रेफर बरामत किये गए साथी अन्य कमरे से बड़ी मात्रा में नकली चॉकलेट भी बनावत की गई एक व्यक्ति को हिरासत में लिया गया सूचना मिलने पर शेहर पुलिस मौकी पर पहुँची आवश्यक कारवाई को अन्जाम दिया गांधी नगर सेंचरी मार्बल के पास दित एक तो मंसिला मकान में लंबे समय से नकली बीडी बनाने की सूचना मिली इस पर डियस्टी टीम प्रभारी आनन कुमार मैं टीम के मौके पर पहुँचे मकान पर दभीश दी गई घर की उपरी मंसिला पर बड़ी तादात में ब्रांडेट कंपनी की बीडी की स्टिकर वर लाखों रुपए का कच्चा माल पाया गया मौके पर मिले उत्तर प्रदेश के अमराहो निवासी वसीन खान ने बताया कि उसका भाई आसीम कारे करता है पूच्टाच के दौरान उसने अधिकारियों को बताया कि वो दिल्ली से स्टिकर छपवा कर मंगवाते हैं कच्चा माल भी दिल्ली से लाया जाता है बाजार में जस ब्रांड की बेडी की अवशकता होती है उसी तरह के ब्राइन के बेड़ी उपलब करवा दी जाती है DST टीम ने मकान में भूतर में बड़ी मातरा में बोरो में भरी नकली चौकलेट भी बरामत की गई सूचना मिलने पर शहर खाने के उपनिरिक्षन गनी महामद में जापता मौके पर पहुँचे मौके पर मिलें 30 नमबर 502 पताका बेड़ी, त्रिशूल पेड़ी, स्पेशल टेलिफोन बेड़ी, मस्दूर ट्रिबल फो बेड़ी की स्टीकर, बेड़ी पनाने का कच्चा माल वर चौकलेट बरामत की गई जागरुक टेवे के सम्वादते से बात करते वे गनी महामद उपनिरिक्षन शहर थाना आबुरोड इनो ने ये का शिरोई बीस्टी टीम की इंफर्मेशन थे किसाब हम यह गांदी नगर आबुरोड में खड़े हैं तो अंदर जो बीडी मिली है उस पर कोई मार्का नहीं है बोरों में और एक आदमी मिला जो अलग-अलग कंपनी की जैसे फीस नंबर बीडी स्पेशल टेलिफॉन बीडी मजदूर 445 बीडी और 30 बीडी और 502 पता का बीडी इसका मार्का लगा कर अपनी ये पैकिंग बना कर मार्केट में शेल करता है काफी लेबल इस कंपनियों के मिले हैं और काफी मात्रा में कच्छा माल बीडी का मिला है जागरुक टेवी केले आबूरोड से मनोच चौरसिया की रिपोर्ट